खुआ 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 है अजी गुड़ीवनिंग एरिवन गुड़ीवनिंग गुड़ीवनिंग जल्दी से जल्दी बताई आपको आज आ रही है जे है अजी गुड़ीवनिंग तेखी आज जो है हमारी क्लास ना अब से जो है शाम को आठ बजे हुआ कि हुआ करेगी आपको पता होगा कि दिल्ली में थोड़ा सा लॉकडाउन का सिचुईशन है तो हम रात को क्लास नहीं करेंगे मतलब देरात तक नहीं करेंगे कुछ ना कुछ टाइमिंग हम बिठाएंगे लेकिन यह जो डेली क्लास होगी वह तो आठ बजे होगी ठीक है बाकि जिसको भी आप जो भी आपके साथ बच्चे मतलब हैं वगएरा वगएरा तो उनको भी आप बता सकते हैं क्योंकि मुझे प चलिए चलो कोई ना आप ते आएंगे देरे बच्चे आएंगे हम अपना जो है सेशन जो है स्टार्ट करते हैं चलिए बढ़ते हैं जी आगे तो आज है हमारा सेट नंबर सिक्स और इस वीडियो को लेकिया रहा हूं मैं मेरा नाम है डॉक्टर विपन गोईल सो बढ़ते हैं आगे आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूँ आम मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के उपर फॉलोव कर करी एनिटिंग जो भी आपके साथ शेयर करना होता है मैं टेलिग्राम चैनल के उपर शेयर करता हूं इंस्ट्राग्राम की उपर मुझे फॉलोव कर सकते हैं डॉक्टर विपन गोईल के नाम से मेरे दो बेड़ कोर्स आते हैं दो वान इस तैन थाउजन एंसी कोर्स जिसक बिल्कुल बेसिक से हैं में इसमें थेयरी को समझा है और जो भी आपका कोर्स है वो वैलेड है वो लगाई है और अपना डिसकाउंट ले और यह इन कोर्सिस को आप ले कहा सकते हो वह मैं आपको बता देता हूं स्टडी आईक्यू एप से ले सकते हैं जा फिर जैसी आप दबाएंगे 10,000 mcq कोर्स आपको नजर आएगा तीसे नंबर की उपर और जीस को आपको नजर आएगा चौथे नंबर की उपर जो भी आपको को अच्छा लगता है आप ले लिजिए अपने प्रेपरेशन को आगे बढ़ाईए कोई भी आपको डाउट हो किसी चीज़ के रिगार्डिंड पेड़ कोर्स के में कुछ आपको पूछना हूं मेरे से तो मुझे इंस्ट्राग्राम की उपर डिरेक्ट मैसेज कर सकते हैं क्लियर चलिए बढ़ते हैं आगे स्टार्ड विदा फॉस्ट कोशन को जी कोशन देखेजी क्या गयता है अदा फेमस वैंडी वाश जो युद्ध था सत्रास सुट्ट साथ एंग्रेज्जों दौरा किसके साथ लड़ा गया था देखिये एक्चुली यह बात यह है कि जो वैंडी वाश का युद्ध हुआ था ये बिटिश और फ्रांस के अगसात हुआ था तो पहले तो अंसर क्या बनेगा फ्रेंच इनकी जो है सेवन इयर्स जो आपकी वार ओफ सक्सेशन चलता चला जा रहा था 1716 में यह सब कुछ खत्म हो गया और अंग्रेजों ने पूरा रूल इस्टैब्लिश कर लिया इंडिया में और यह फ्रेंच को भी इन्होंने भगा दिया मतला हरा दिया अब जो ब्रिटिश है जो ब्रिटिश के फोर्सी सी वह किसके अंडर थी आयरे कूट इसके अंतरकत थी अट और फ्रांस की जो ठी ही टिल य myself जीडर के नाम है इनकÈ जैंडर के नाम है डिस कॉंटिदे लिए ठीक है जो फ्रांस वाले पर्सन जो हारे थे और ब्रिटिश जीते थे तो यह वहär थी आपकी तो उनसरी समें क्या बनेगा अपका na every one option is the correct answer yes अब देखिए एक चीज़ में आपको और बताता हूँ हाँ ठीक है फ्रांस के साथ थी लेकिन ये बीपीएसी का कोशन है और बीपीएसी का कोशन ऐसे नहीं सॉल्व होता ठीक है बीपीएसी बिहार पब्लिक सर्विस कमिशन का पेपर में कोशन ऐसी नहीं ठीक है थोड़ा सा टफ है लेकिन ऐसे नहीं की ऐसी डाल दिया और ऐसी वार को हम क्या कहते हैं कार्नेटिक वार भी इसको कहा जाता है यह कार्नेटिक वार भी है समझाया आप लोगों को यह कार्ने का थी यह जा रखना एक कुश्चन का थर्ड का नेटिक वार थी यह जी करें आगे डिसी बैटल थी बिलकुल अंगलो फ्रेंच वार की डिसी बैटल थी तो दिस वाज बैटल ऑफ वैंडी वाश सेवने बिटिश डिस जो है इसमें डिफीट किया फ्रांस को साथ जो साल का वार अफ सक्सेशन था उसको खतम किया यह थर्ड वार तीन वार लड़ी गई तीसरी वार्थ ही यह जैडिस वैंडी वाश वाली कौन से टेंपरेचर के ऊपर सेंटीग्रेड और फार्नेहाइट टेंपरेचर बराबर हो जाते हैं सेंटीग्रेड और फार्नेहाइट टेंपरेचर जो है बराबर हो जाते हैं थर्मोमेटर में सेल्सियस और फार्नेहाइट यहां पर इसमें कौन सा बराबर होगा यहां पर जो होते हैं माइनस 40 के उपर जो है दोनों बराबर हो जाते हैं आपका माइनस 40 यह ना चाहिए जिरो सी 0 कड़ गया जिरो सी 0 कड़ गया इटीन 4 जार 72 माइनस 72 इस इगल टो f-32 यह माइनस का पॉस्टीव में चला जाएगा जानके माइनस 40 इस इगल टो f तो आगया आपका फार्न हैट का माइनस 40 क्लियर हो गया आप लोगों को यह देखें जी माइनस 40 के उपर बराबर हो आते हैं सेल्सिस और फार्न हैट यह से जी अगला बताओ जल्दी से जल्दी बताओ हम जैपान लाग जैपान का सबसे बड़ा आइलेंड बताइए जोगराफिकल एरिया में सबसे बड़ा जो है कौन सा है जी बताइए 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 फटाफट वेरी गुड़ इन में से यह पहले चार हीहां होंशू सबसे बड़ा है पहले नमबर पर होकाडओ तूसरे नबर पर पर और यह की तीसरे पर शिको को च चौथह न Umody सबसे बड़ा आइलैंट यहां पे होउशू ऑइलां इसमीं ब अपशन बनेगा करेक्ट अशर बनेगा होसूज आईलेंट इस दराक्ट एह उन्हें लिए तो तो डिस इस दा आई-लें यह आपका सबसे बड़ा होउशू आई-ले जानड द्यन होपीड़ है ऑसकी यह कि ढू को so these are very important तो आपको यह में याद रखना है होंशू इस दा राइट अंसर होंशू कि इन में से जो चिकन कारी चिकन करी वर्क है जो फेमस है आपका एंब्रॉइडरी के लिए परामप्रिक कला है चिकन कारी काम यह कहां पर फेमस है यह क्या होता है कि पहले यह क्या करते थे वाइट कपड़ा लेते थे वाइट कपड़े के उपर ही वाइट से ही उसके उपर सिलाई जो करते हैं डिजाइनिंग वगारा करते थे पहले ऐसे होता था लेकिन आज कल डिफरेंट डिफरेंट कलर भी समझाया तुम्हें तो ओविसरी बात यह कहां पे होने वाली है यह है लखनव के अंदर लखनव इस दा कैपिटल आफ यूपी उत्रपरदेश लखनव की नदी के किनारे पर है गोमती रिवर के किनारे पर है यह याद रखना आपको ठीक है सो अंसर इसमें क्या बनने वाला ह है लखनव इस दा राइट अंसर यह जी लखनव क्लियर होगा आप लोगों को अंसर इसमें ए ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर जहां से question समझे और अंसर दीजें इंडियन बैंकिंग Professor में जो सिबील सकोर हुता है सुना होगा आप लोगोंने सिबील स्कोर इस वरड का मतलब क्या होता है what is the meaning of syrolling स्कोर सिबील का मतलब क्या होता है credit information Bureau India Limited credit information Bureau India Limited this is a civil what is the meaning क्या है इस वर्ड का मतलब क्या है जल्दी से जल्दी बताओ इस वर्ड का मतलब क्या है इस वर्ड का मतलब यह होता है कि हाँ भाई तुमारा स्कोर कितना है आपका credit worthiness कितनी है यह होता है civil score जो आपका 300 से 900 तक चलता है अगर आप बैंक में अच्छी से transactions करते हैं पैसा निकालते हैं पैसा जमा करते हैं किसी बाउंस नहीं होता प्रॉपर तरीके से आपकी अमाउंट जो है transaction होती है तो आपका सिबल स्कोर जो है अप चला जाएगा इसका मतलब क्या है कि 750 कुछ होता है जो उसके उपर ठीक है अपने बैंकिंग की टर्म में नहीं जाना बस समझना है बस हमने कि अगर आपका 700-750 से उपर हो तो इसका मतलब क्या होता है कि आपको लोन बहुत एजीली मिल जाएगा अगर देखें की बैंक के पास जायेंगे आप लुकि लोन लेने जा रहे हो किसी बीसीज circuit कपसकisesti करतां सिबस्कोर और स्वस्कeidan करता है थे होता है आपका 300-900 नौसके और हम मेजर करते है ट्रीट इन्टिश्म अगर हाइयर स्कोर है तो चांस हैं आपका लोन ऐसी अप्रूफ हो जाएगा, so this is the siber, तो हमें पता लगता है, the merit of the credit of the individual, किसी व्यक्ति के रिंड की योग्यता क्या है, अंसर इसमें क्या बनेगा, one option बनेगा, correct answer बनेगा, बहुत बाई ये किसी कंपनी का नहीं होता यह आपका होता है कंपनी का नहीं होता यह सबस्क्राइब उक्ति लेकिन वहां पर क्या हुआ था कॉल्रा है जा फैला हुआ था इसलिए कहां पर हुआ बॉंबे में गोकुल दास तेजपाल कॉलेज के अंदर हुआ और इसमें प्रेजिडेंट कौन थे पहले डब्यूसी बेनर जी और इसको आइएंसी को बनवाने में सबसे बड़ा हाथ है यह हुम का सबसे बड़ा हाथ है तो इसमें क्या बनेगा जी आपका डब्लूसी बैनर जी इस दा करेक्ट अब आप से पूछा जा सकता है कि जब 85 में डब्लूसी बैनर जी के द्वारा जो है यह मतलब किया गया इसको मतलब इसमें बैठे 72 लोग इसमें आये थे और यहां नाशनल कॉंग्रेस बनी तो इस टमपे गवनर जनरर वाइसरा कौन थे लॉट डफरिंड लॉट डफरिंड वाज़ा वाइसरा जो हमारे देश के अंदर थे अंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट अंसर फिरोशा महता की बात करूं तो यह भी आपके आइंसी बनने मे बहुत बहुत साथ दिया इन्होंने फिरोशा मैता वागेरा उसमें लोग थे दादा बाइन रोजी इस इस आल्सो देर दादा बाइन रोजी को हम और का क्या बोलते हैं ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया पौवर्टी एंड अन बिटिश रूल इन्होंने लिखी है ड्रे fix it और इनकी जो प्रालेट सेकरेटरी ती अंगी सेकरेटरी धी डैड़ वाजम बीका जी कामा मैंड़के को बोलते थे मदर आफ रैविलिशनरी क्योंकि यह सरदार सिंग राणा के साथ मिलके क्या करते थे एक्सप्लोजिव एक्स्प्लोजीव प्लस जो आपके मतलब हमार जो कहते हैं कि मतलब पर्चे जिसमें हम उसमें लिखते थे कि हां इंडियन के लिए लिखा जाता था तो वो सारे के सारे स्मगल करते थे यह ठीक है और मैडम विका जी कामा ने क्या किया था तीरंगा लहराया था 1907 में आपका सेकंड सोशलिस्ट कॉपरेंस हुई थी जर्मन बनने वाला है वो बनेगा आपका option डबलूसीव एनरजी इस दा करक्त ब्रडूसी बैं डबलूसी बैंनेरजी के बारे में पहले सेशन में यह बैटे भांबे सेशन में पिर उसके बाद आठारासोंब के सेशन में और इन्हों ने जो है बनाई ताकि आप बहुत अच्छे तरीके से कॉडिनेट करके काम कर सकें और यह लॉयर थे वकील थे और डेट सेट तो दिस इस वेरी इंपॉर्टन डेट इस कॉल व्यों मेश चंद्र बैनर जी वह मेश चंद्र बैनर जी अगला अंसर बताईए इस टॉपर जो होता है एक खेल में होता है यह कौन सी खेल के साथ संबंदीत है यह को ऐसे जब आता ना तो आपको बस पढ़ लेना है जाला सारी चीजों के मत पीछे मत चले जाना उसमें क्या है उसमें क्या है जैसे अगर मैं कोशन करवा रहा हूं जा आप भी कहीं पर पढ फुटबॉल में अंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा फुटबॉल इजा करेक्ट अंसर समझाया जी ए ऑप्शन फीफा आपको पता होगा फिफा के जो प्रेजिडेंट है वो कहां कौन है ग्याननी इंफैंटिनो इंफैंटिनो फीफा वर्ल्ड कप 2022 का होने वाला है कहां पे कतर में अब आप मुझे बताएंगे फीफा के हैड़कॉर्टर कमेंट सेक्शन में लिखके बताएंगे फीफा के हैड़कॉर्टर कहां पे हैं यह कमेंट सेक्शन में लिखके बताएंगे आप मुझे जी फीफा के हैड़कॉर्टर समझाया तुम्हें जी ऑन्स इसमें क्या बनने वला है आपका one option बनेगा correct answer बने बनेगा one option कि युनाज इसन में one option बनेगा चलिए जरी यगला अंसर देखिए unit of acceleration is acceleration के unit क्या होते है acceleration के unit क्या होते है देखिए acceleration क्या होता है acceleration is equal to velocity upon time velocity किसके बड़ाबर होता है speed upon time speed upon time into time ऐसे speed का unit होता है meter और time का होता है second into second that means meter per second square meter per second square तो देखो जी कहां पर यह meter per second square यह है meter per second square अंसर इसमें third option बनेगा correct answer बनेगा meter per second square जे अगला अंसर बताइए इन में से ऐसा कौन सा एक्ट है जो बताता है हमें separate electorate के बारे में मतलब separate electorate का मतलब यहां पर हिंदू-हिंदू मुस्लमान मुस्लमान को चुनेगा तो यह कौन सा एक्ट है जी जी तो यह कौन सा एक्ट है यह है आपका council act of 1909 इंडियन council act 1909 और इसको हम और क्या कहते हैं मौरले मिंटो रिफार्म भी कहते हैं मौरले कौन है secretary of the state है मिंटो कौन है गवर्नर जनरल वाइस रॉय हैं समझाए आप लोग इसमें डी option बनेगा 1833 का चार्ट इसमें आपका English education को इंटर्डूस किया गया पहले इंटर्डूस आपका 1835 में किया गया था इंग्लिष ना यूज करके जिसमें आपका dual government को खतम किया गया जो है आपका regulating act बनाया फैटल code बनाई जो आपकी कहां पे थी कॉलकाता के अंदर थी इस वेरी इंपॉर्टन पार्ट क्लियर फिट्स इंडिया board of directors board of governors दो तरीके की जो है आपकी dual government यहां पे द्वारा से बनाएगी बौड ऑफ डेरेक्टर जैंड बॉर्ट रव गवर्नर में क्या बनने वाला आपका डी option बनेगा correct अंसर भारतिया परिशत अन्यिनियंग नाइंटी ज्यरो नाइंसर इसमें डी option बनेगा करेक्ट अंसर बनेगा अंगला देखो when can포 देखे जी क्या गैसे जब एक ज्ट जो है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो क्या चेंज नहीं डॉस्ट चैंज और संल दिखा है बदल सुन नहीं बदलता और बदलता भी है ठीक है देखे देजनाट चेंज की बात करें तो फ्रिकैंसी कभी भी नहीं बदलती आपकी एक मीडम से दूसरी मीडम में लाइट जाएगी तो फ्रिकैंसी आपके सेम रहेगी लेकिन जो चेंज होता है वह आपकी स्पीड चेंज हो जाती है समझाया जब एक मीडम से दूसरी मीडम में जाती है तो स्पीड चेंज हो जाती है स्पीड से आपका वेवलेंथ भी चेंज हो जाएगा तो इसका मतला अंसर में क्या बनने वाला है क्योंकि इसमें लिखा हुआ है है more than one of the above अंसर इसमें जो है आपका यी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर बनेगा यी ऑप्शन है समझाया इन्होंने बोला है डास नोट चेंज और चेंज चेंज नहीं होती और चेंज होती है तो इसका अंसर हम एक को टिक करेंगे क्यों क्योंकि फ्रिकैंसी चेंज नहीं हो संगे सैशन ओंधा पार्लेमेंट किसे कहते हैं सैशन जो होते हैं सतर जिसे हमां मैंतें होते हैं जहां में सबसे चोटा Pier विंटर होता है सबसे लंबा सेशन जो होता है वो बजट सेशन होता है उसमें अ बनेगा करेक्ट अंसर बनेगा बी आप्षिन एब बी आप्षीन इस और राइट अंसर बताहो जी अगला गौश्शन नेशनल डेवलेमेंट काउंसिल ndc is headed by देखे पहले क्या होता था आपका नीतिया प्लैनिंग कमिशन था प्लैनिंग कमिशन आगे जाता था एंडिसी के पास सारा प्लैन और यह आपका डिसाइड करते थे कि हां आपका डिसाइड करता था चे अगस्त 1952 को बना था यह और अप्रूवल इसका होता था फ्लैन को इंप्लिमेंट करने के लिए इसके चेर पर्सन कौन होते थे प्राइम मिनिस्टर तो अंसर इसमें यह ऑ मैंबर होता था वह डिसी का मैंबर होता था लेकिन डिफ्रेंस यह होता था कि एंडिसी में चीफ मिनिस्टर हैं स्टेटाइट यह वगधर आते थे और यह आज इस काम बिल्कुल सेम यह बस एक दो बंदेल बढ़ा के हमने एक तिंग तेंग मतलब अच्छे तरीके से एक्जीगूट करने की बात कर रही है नीतिया योग में लेकिन इस कोशन का जो अंसर बनेगा वो बनेगा आपका यह ऑप्शन बनेगा ड़िस प्रधान मंतरी इस प्र एग्रिकल्चर एंड रूरल डवलपमेंट नैश्नल बैंक प्र एग्रिकल्चर एंड रूरल डवलपमेंट यह बना गप था होता है इसके पास RIDF that is called Rural Infrastructure Development Fund RIDF का fund जो सारा करता धरता है वो नाबाड के पास होता है एक कोशन आपको और बताता हूं नाबाड का यह हो गया एक कोशन आपको पेपर में पूछा जाता है जितना भी और भी बगएरा होते हैं जब कॉपरेटी बैंक्स होते हैं उनको लून कौन देता है अगयें आपका नाबाड देता है क्योंकि उनका काम विकास करना में इसमें क्या बनने वाला है आपका यह औPS में बनेगा और इक चीज़ आपको बताता हूं 1988 याद रखना किसान क्रेडिट काड 92 98 में द्याहां रखना है आपको इसमें यह option बनेगा यह आज आपका नाबाड का फुल फॉर्म 82 में बना था कि अगरा देखो कि दुर्गापूर आयरेन और स्टील प्लांट इस लोकेटें इन विच इंडियन स्टेट देखिए एक एक चीज में आपको बताता हूं आयरेन और स्टील प्लांट तीन इकठे लगाए गए थे सेगेंड फाइव यर प्लान में दूसरी पंचवर्षे योजना में 56 61 में और वो प्लान का नाम था नहरू महल महल नॉबिस प्लान और महल नॉबिस वहाज में परसन जिनके कारण जो है यह प्लान एक्जिगूट हुआ था मैल नॉबिस और तीन आपकी फैक्टरिस लाइग गई थी और तीनों की तीनों आयरेन स्टील प्लांट ते जिसमें से एक दुरगापूर था दुरगापूर बेंगॉल में जो मदद किसकी मदद से स्टार्ट किया गया था ब्रिटेन की मदद से स्टार्ट किया गया था और एक था बिलाई बिलाई जो है आपका च्छतिस गड़ में रश्या की हेल्फ से खोला गया था और एक था आपका राउर किला उडिशा में तो यह आपका किसकी मदल से खुला था जर्मनी की मदल से खुला था तो यह कहां पे है जी अंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका दुर्गापूर वेस्ट बंगॉल अंसर इसमें यह ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर बनेगा यहां पर मैंने महलनोबिस वर्ड यूज किया है महलनोबिस कौन है जिनकी बर्थ है निवस्टी होते हैं 29 जून को और हम सेलिब्रेट करते हैं नैशनल स्टैस्टिस्टिकल डे नैशनल स्टैस्टिस्टिकल डे हम सेलिब्रेट करते हैं उस दिन और इन्वों ने इंडियन स्टैस्टिस्टिकल इंस्टिटूट भी स्थापित किया था कहां पे कॉलकाता में इंडियन स्टैस्टिस्टिकल इ करें आगी कि चली आरबें के हैड़कॉर्ट कहां प boundary बड़ा सिंपल सा कुछिख है तो gdzie किसकी रिकमेंडेशन से बना था हिल्टन यंघ आया था और फिस्ट एप्र wildly को तो नाम है आपका एक आर्बी आया अ्कॉर्डिंग टूध स्फरी इस अननके को और और उस ताइम पर कॉलकाता वाज़ा हेड़कॉर्टर लेकिन अभी मुंबई में है मुंबई में शिफ्ट हो गए थे आपके थर्टी सेवन में तो नाओ दे हैड़कॉर्टर ऑफ आर्बे एज मुंबई अंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा राइट अंसर मुंबई क्लियर आर्बे के चे पर्सन कौन है मतलब आर्बी गवर्णर अभी कौन है ट्वंटी फिफ्ट गवर्णर है शक्ति कांदास क्लियर और आर्बी का जो लोगो है वो क्या है टाइगर और उसके पीछे क्या है पाम ट्री टाइगर अंडर एपाम ट्री ताड का पीड अंसर इसमें पुंबाइव पॉलसी यह बनाते हैं सभी जगह से पैसा खत्म हो जाए तो और बिया पैसा दिता है आन्सर इसमें डी आप्ष्ण बने गा मुंबई इस अ करेक्ट अंसर मुंबई वेरी-वेरी इंपॉर्टन को अगला देखो कि विच इंडियन फिल्म एक्टर हैस बिन इंक्लूड़ेट बाइद टाइम मैगजीन इन दा लिस्ट आफ मोस्ट इंफ्लूइंशल 100 पीपल ऑफ 2020 मतलब इसमें फिल्म एक्टर की बात चल रहे हैं मोस्ट इंफ्लूइंशल पीपल जो थे आपके 2020 के वो कौन थे जी कि इंडियन पराईम निस्टर भी थे बिलकुल सही कह रहा हो आप लोग लेकिन यहां पर बात क्या आ रही है एक्टर की बात आ अरही है जी इसमें एक्टर कुम थे आईश्मान खुराना अंसर इसमें क्या बनेगा आपका ए ऑप्शन बनेगा राइट अंसर आईश्मान खुराना इस दा राइट अंसर ए ऑप्शन इस गर्रेक्ट वन येस आईश्मान खुराना अगला देखो the weight of the object would be minimum when it is placed at देखिये काँ समझे क्या कहता है वेट किस कहाँ पर minimum होगा अब त्यहां से समनना क्या है किसके बरावर होता है m into g यह कुशं समनने वाला दिमाग लगाके वाला M into G होता है clear और gravity जो होती है वो indirectly proportional में रेडियस के समय जाएं इंडर्ट लोडिया रेडियस के अब रेडियस 0 कहां पर हो जाएगा सेंटर पर जब सेंटर पर 0 हो जाएगा तो अब्सक्राइब आपका वेट भी जिरो हो गया वहाँ इमम हो जाएगा अब एक चीज़ आपको और बताता हूं आपको रेडियस पता होगा जो रेडियस होती है पोल्स की रेडियस ऑफ दा पोल्स वो 21 किलोमेटर शॉट होती है किसके रेडियस ऑफ दा एक्वेटर के तो इसका मतलब इसका मतलब एक्वेटर की रेडियस जादा ह है इसका मतलब equator की रेडियस जादा है समझाया तुम्हें equator की रेडियस जादा है जब equator की रेडियस जादा होगी तो उसकी gravity कम हो जाएगी जब gravity कम हो जाएगी तो weight automatically कम हो जाएगा इट मेंज equator पे weight क्या होगा उसका कम होगा पौल सकीडियस क्या है छोटी है जब पॉल्स की लेडियस कम है तो इसका ग्रैविट क्या हो जाएगी और इंद क्या हो जाएगा मैक्सिम मोग Do अब अगर आपसे पूछा जाए पेपर में कोशन अच्छा यह बताओ एक्वेटर से हम पोल की तरफ जा रहे हैं तो वेट के उपर क्या फर्क पड़ने वाला है जब हम एक्वेटर से पोल की तरफ जाएंगे तो वेट घटेगा वेट जीरो कहां पे हो जाएगा सेंटर आफ अर्थ के उपर और सबसी जादा वेट कहां पे होगा डैडिजन नौर्थ पॉल और साउथ पॉल 90 डिग्री नौर्थ 90 डिग्री साउथ समझाया तुम्हें ठीक है अंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट अंसर डी ऑप्शन कौनसी ऐसी अरब कंट्री है जिसने स्टार्ट किया पहला नुकिलर पावर प्लांट अच्छा एक और चीज़ आपको बताता हूं बेस्ट 500 करंट अफेर का पार्ट सेकेंड जो आएगा वो कल आएग प्लांट मतलब कौन सी अरब कंट्री है जिसने पहला नुकिलर पावर प्लांट यहां पर स्टार्ट किया जे तो वो है आपकी कंट्रेट डैड़ यू एई यूनाइट अरब एमिरात अंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर यू एई ने जो पता है कि नुकलियर रियक्टर के अंदर की बात करता हूं तो निकलियर रियक्टर के अंदर होता गया है नुकलियर पावर के अंदर नुकलियर रियक्टर के अंदर होता है कंट्रोल्ड फिजन रियक्शन होती है और उसमें मटीर कौन सा यूज होता है यूरेनियम सबसे मोनाजाइट सेंट है वहाँ पर मिलता है के रल जो है आपकी स्पाइशिटी है के अंदर नेच्छ रबड वर्ड वाइड सबसे ज़्यादा थाइलेंड में नाच्छ रबर को स्टॉंग बनाने के लिए प्रॉसेस कौन सा होता है वलकनी करन वाल वैलकनाइजेशन ओफ रबर इंस harsh तो लिस्टेड नहीं है इन दर यॉनेसको का हैड़कॉर्टर कहां पैरीस में है गहसे में साय आपका इन जैसे कि आपका काजी नंगा नाशन वाट अकली के लव्ड पार्डा यह आं दू क्योंध सुन्धर बन js मढग है काणा नाशन पार्ड राफ यह मैं ह। आजस्तान में सुन्दरबन आपका वेस्ट बेंगॉल में काना एंपी में तो इस कोशन का जो अंसर बनेगा आपका क्या बनेगा डी ऑप्षिन बनेगा अगर आपसे पूछा कि अच्छा यह पताओ इसकी इलावा और कौन से वर्ल्ड हेरिटेस साइट में है मानस वाइल ला वेस्टन घाट भी है वेस्टन घाट भी है तो इस अर ओल इंदा वा जो है आपके वल्ड हेरिटेस इस लेकिन कहाना नैशन परक इस नौट इन दा नैशन वर्ल हेरिटेस साइट क्लियर अच्छा आप से कोशिं एक पूछा आशकता है और अभी युनेसको का एक पता होग ona process program चलता है में राइस रेज़ को इंडिया का कौन सा existem इन नहीं अंत्रगत लिया था वह इंडिया की साइट देस बार्वां बना डड़ी किसे कहते हैं सूरत को कहते हैं और शूरत तापती रीवर के किनारे पर है समझाया तुम्हें समझाया तुम्हें चाहा बनेगा डी ऑप्षिन बनेगा राइट अब मैं सब्सक्रांश अब कर दो है यह इंडियन स्टेट का पार्ट है यह कहां पे है कि बिल्कुल कि बताओ बताओ बिल्कुल जी गुजरात में है और यह आइलेंड अंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा राइट असर गुजरात के अंदर गीर नैशन पार्क है आपका जो फेमास एशेटिक लाइन्स के लिए समझाया मध्यापदेश न्यूज में मैं आपको बताया था कि आपका वो याद रखना डैट इस पन्ना वाला पार्ट तरजस्तान में केवला दो है केरल इज़ा जो है आपका स्पाइश सिटी मोनाजाइट सेंड तीन जार्फेक्ट में आपको यहां पर बताए थे अंसर इस पर जो है आप यहां पर जुड़े मेरे साथ क्योंकि यहां पर सारी लेक्ट्टर पीडिया बगरा सब कुछ मैं शेयर कर देता हूं और प्लस मेरे दो पेड़ कोर्स आते हैं दो वान इसके अंदर हम चैप्टर वाइस प्रॉपर एंसी को तो हैं है प्लस आपके एक्जाम क सब्सक्राइब करेंगे आपको स्कीन के नजर आएगा यहां पर होमपेज यहां पर आपको देखेगा बैस से यहां पर यह वीयू का बटन को दबाना जैसी आप दबाएंगे 10,000 mc course आपको नज़र आएगा तीसे नंबर की उपर और जी एस को आपको नज़र आएगा चौते नंबर की उपर जो भी आपको courses अच्छे लगते हैं आप पर चेस करें और अपनी preparation को आगे बढ़ाएं और कल हमारा current affair वाला session होगा उसको को मिस्स मत करना ठीक है बहुत बच्चे आएंगे कल current affair के session में तो आप भी उसमें अपना बेस्ट देना आपको कितना आता है क्लियर सवाइज यह है आज की लेक्चर के दर कोशन सो थैंकि सो मच एंड और वारी बेस्ट कल मिलते हैं सुबह 9 बजे धन फिर शाम को मिलेंगे ग कर दो दो आ धना आपको मिलेंगे आपको मिलेंगे कि स्वाइज भी जड़र कर दो दो न चाहाँ दो चाहाँार आपको मिलेंगे का सफना है